तो हेलो लड़कों एंड लड़कियों तो फर्स्ट पार्ट में मैंने आपको बताया था कि आप अपना फर्स्ट 3D animation कैसे बना सकते हो Blender सॉफ्टवेयर के थ्रू, और आज सेकंड पार्ट में मैं आपको बताने वाला हूं कि कैसे आप एक ही अपना असली का रुमाल एक अपनी असली की वीडियो में Blender सॉफ्टवेयर के थ्रू कैसे इंसर्ट करके एनिमेट कर सकते हो। तो आपका फर्स्ट एनिमेशन वो भी रियल वाला बनने वाला है और आज आप सीखने वाले हो ये चीज। तो कार्यक्रम वीडियो का शुरू करते हैं। <laughs> तो लास्ट वीडियो में मैंने लाइक एम रखा था पंद्रह हजार का और इस वीडियो पे आप लाइक्स हैं ट्वेंटी नाइन थाउजेंड। तो इस वीडियो का हम लाइक एम रखते हैं ट्वेंटी थाउजेंड। तो करा देना कुछ पैंतीस तीस हजार, मतलब बीस हजार तो करना ही है। और देखो यार, ये मैं बहुत मुश्किल से सीख रहा हूँ। ये सारी चीज़ें सीखने के लिए मैंने बहुत सारी वीडियोस देखी हैं और उसके बाद ये मैं एक वीडियो बना पा रहा हूँ, तो इसके लिए तो लाइक बनता है। <laughs> लेकिन वीडियो स्टार्ट करने से पहले ना मैंने टेबल पे कार्यक्रम लिख दिया यार, ये कल रात में लिख दिया था मैंने पेन से, अभी मिट भी नहीं रहा, पेन का मिटेगा कैसे? एक सेकंड, एक सेकंड, अब ठीक है। देखो, जब से मैंने Blender सॉफ्टवेयर सीखना शुरू करा है, मैं स्टार्टिंग से मतलब सॉफ्टवेयर को ठीक तरीके से समझने से ही पहले से ये ढूंढ रहा था कि अपनी वीडियो में 3D animation कैसे ऐड कर सकते हैं, मतलब अपनी कैमरे से रिकॉर्ड करी हुई वीडियो को मैं Blender सॉफ्टवेयर में कैसे इंपोर्ट करूं और फिर उसके ऊपर मैं 3D models add करूं। तो मैंने बहुत सारी वीडियोस देखी, लेकिन सब एक ही चीज कह रहे थे कि पहले अपनी वीडियो को ट्रैक करो और उसके बाद ही आप अपने 3D models अपनी वीडियो के ऊपर रख पाओगे। अब मैं ये कह रहा था भैया मेरे को तो ट्रैक करनी नहीं अपनी वीडियो, मैं ट्राईपॉड से शूट करी अपनी वीडियो, वो हिल नहीं रही है, शेक नहीं कर रही है, तो मेरे को ट्रैक क्यों करूं मैं? मेरे को पहले ये सीखना है कि मैं अपनी वीडियो के एनवायरनमेंट में अपने ऑब्जेक्ट की लाइटिंग और टेक्सचरिंग ठीक करूं। तो पहले मेरे को वो सीखना था, तो कोई बता ही नहीं रहा था कैसे करना है। लेकिन दो तीन दिन वीडियोस देखने के बाद मेरे को सोल्यूशन मिल ही गया। तो Blender सॉफ्टवेयर में अपनी वीडियो को इंपोर्ट करने के लिए आपको सबसे पहले अपनी वीडियो को इमेज सीक्वेंस फॉर्मेट में कन्वर्ट करना पड़ेगा। इसका मतलब ये है कि हमारा जो कैमरा है वो चौबीस फोटो खींचता है और वो जब हम ऐसे जोड़ते हैं तो वो एक सेकंड की वीडियो क्लिप बनती है। तो मेरी जो वीडियो रिकॉर्ड होती है वो होती है twenty three point nine eight F P S पे, मतलब ट्वेंटी फोर एफ पी एस। तो चौबीस फोटोज हो गई। तो हमें ये Blender में वापस से ये सॉफ्टवेयर में वीडियो डालने के लिए फर्स्ट फॉर्म में कन्वर्ट करनी पड़ेगी, अपनी इमेज सीक्वेंस बोलते हैं उसे। तो जेपीईजी फॉर्मेट में हम इसको कन्वर्ट करेंगे। तो इसको कन्वर्ट करने के लिए हम ओपन करेंगे After effects सॉफ्टवेयर। तो उसके लिए After effects खोलो, अपनी इमेज इंपोर्ट करो, कंट्रोल प्लस एम दबाओ और रेंडर सेक्शन में आ जाओ। आउटपुट मॉडल पर क्लिक करो, फॉर्मेट जेपीईजी सीक्वेंस, आउटपुट टू पे क्लिक करके अपनी सेव करने की लोकेशन सेलेक्ट करो और आपको फिर यहाँ पे सारी इमेजेस मिल जाएंगी। अब हमारा फर्स्ट काम तो हुआ कंप्लीट, और डरना मत सॉफ्टवेयर से, मैं सिखा रहा हूँ ना इसी तरीके से। अब Blender ओपन करो और जनरल सेलेक्ट करो, ए दबा के ऑल सेलेक्ट करो और इन सबको डिलीट कर दो। शिफ्ट प्लस ए प्रेस करो और कैमरा सेलेक्ट करो और माउस का जो स्क्रोलर व्हील होता है उससे आप मॉडल और कैमरे के आसपास सब कुछ देख सकते हो। तो अभी ये कैमरा सीधा नहीं है तो इसको हम सीधा करेंगे। उसके लिए हम राइट साइड पैनल में सेलेक्ट करेंगे ऑब्जेक्ट प्रॉपर्टीज, रोटेशन एक्स को सेट करेंगे नाइन्टी पे, वाई को जीरो पे और जेड एक्सिस को नाइन्टी पे। तो अब जो हमारा कैमरा हो चुका है सीधा, अब हम ऐड करेंगे अपनी वीडियो को जो हमने इमेज सीक्वेंस फॉर्मेट में कन्वर्ट कर दिया था। तो इसके लिए राइट पैनल में क्लिक करो ऑब्जेक्ट प्रॉपर्टीज पे, जो कि एक वीडियो कैमरा जैसा दिख रहा है। इसको टर्न ऑन कर दो, बैकग्राउंड इमेजेस को और ऐड इमेजेस को क्लिक करो। तो अब हम इसमें वीडियो क्लिप्स भी ऐड कर सकते हैं जो कि Blender में न्यू फीचर ऐड हुआ है। लेकिन मैंने काम करना सीखा है इमेजेस से, लेकिन आप खुद भी एक्सप्लोर कर सकते हो सॉफ्टवेयर को। आ, लेकिन अभी के लिए वैसे ही करो जैसा मैं बता रहा हूँ, वरना बाद में सीख नहीं पाओगे और फिर Instagram पे मैसेज मेरे को ही करोगे। बाकी आप फॉलो भी कर लेना यार मेरे को अपडेट्स के लिए, न्यू वीडियो वगैरह के लिए, और पर्सनल लाइफ में क्या चल रहा है, DilliKaLadka अंडरस्कोर। आगे वीडियो में बात करते हैं। ओपन पर क्लिक करो, अपना फोल्डर ढूंढो, ए बटन प्रेस करो, ओपन इमेजेस पे क्लिक करो और welcome to Blender video animation. अरे कुछ भी नहीं हुआ, रुको रुको, होगा, होगी होगी होगी, फिर हेरा फेरी पार्ट थ्री आने वाला है। पिक्चर की बात कर रहा था, इस वीडियो का पार्ट थ्री की नहीं। <laughs> अब क्लिक करो नम पैड पर जीरो को और देखो आ गई आपकी वीडियो। लेकिन अभी ये वीडियो सही नहीं दिख रही, तो हम इसकी पहले ओपेसिटी को ठीक करेंगे। तो राइट पैनल में नीचे अगर आप स्क्रॉल करोगे तो आपको दिखेगा ओपेसिटी सेट हो रखी है 50% पर, तो इसको खींच कर कर दो 100% पर और फिर क्लिक करो रेंडर प्रॉपर्टीज पर और सबसे नीचे कलर मैनेजमेंट पे क्लिक करके व्यू ट्रांसफॉर्म को फिल्मिक से सेट कर दो स्टैंडर्ड पे। फिर क्लिक करो आउटपुट प्रॉपर्टीज पर और अपनी इमेजेस की सेम प्रॉपर्टीज आपको इधर भी टाइप करनी है 3840 बाय 2160 और फ्रेम रेट कर देते हैं हम 23.98 और फिर स्पेस बार दबाओ और देखो अब अपनी वीडियो दिख रही है एकदम मस्त और रेडी टू एडिट। तो हमारी वीडियो के टोटल फ्रेम्स हैं 125, तो एंड में भी हम 125 लिख देंगे ताकि हमारी टाइमलाइन हो जाए थोड़ी छोटी और उतनी ही दिखे जितनी हमें चाहिए। और हमारा दूसरा काम भी खत्म हो गया। तो अब हम बनाएंगे अपने रुमाल के बेस को, मतलब 3D model को। तो प्रेस करो शिफ्ट प्लस ए, फिर मैश और सेलेक्ट कर दो प्लेन को। लेकिन ये तो दिख ही नहीं रहा, तो नमपैड पर प्रेस करो जीरो को और आपको आपका प्लेन दिखेगा नीचे मस्त लेटा हुआ। वो तो मैं मस्त तेल में फ्राई करके खा गया। तो लेफ्ट में ट्रांसफॉर्म पर क्लिक करो, इसको ऊपर लेके आओ और एस दबा के इसको छोटा कर दो और इसको खिसका के कैमरे के आगे तक लेकर आ जाओ। फिर जीरो दबाओ तो आपको आपका प्लेन दिख जाएगा। अब इसकी हम रोटेशन ठीक करेंगे और इसके साथ साथ हमारा तीसरा काम भी हुआ कंप्लीट। तो लड़कों में लड़कियों, कोई भी एक स्किल सीखना एक लॉन्ग टाइम कंज्यूमिंग प्रोसेस हो सकता है अगर आप ये सब सीख रहे हो ऑनलाइन, जैसे यूट्यूब से, क्योंकि एक Tutorial को देखते समय, एक टूल को समझते वक्त आपके दिमाग में 10 नए क्वेश्चन आएंगे और उनको समझने के लिए आपको 5-6 और वीडियोस देखनी पड़ेंगी और उसके बाद भी गारंटी नहीं है कि आपको आपके सवालों का जवाब मिलेगा या नहीं। लेकिन आपको सब चीज़ एक डिटेल क्लास की तरह Skillshare पर मिलेंगी, जिससे आप सब चीज़ स्टेप बाय स्टेप इजीली सीख पाओगे। तो Skillshare एक ऑनलाइन लर्निंग कम्युनिटी है जहां पर आपको आपके इंटरेस्ट से रिलेटेड थाउजेंड्स ऑफ क्लासेस भी मिलेंगी, जैसे video editing, visual effects, 3D animation, music, photography और भी बहुत सारी चीजें। और ये क्लासेस इंडस्ट्री के एक्सपर्ट्स देते हैं, तो आपको गारंटीड क्वालिटी लर्निंग मिलेगी। जैसे मैं Blender सीख रहा हूँ तो मैंने पहले 3D animation के बेस को समझने के लिए सदन शॉर्टी 3D की क्लासेस ली, जहां से मेरे को सॉफ्टवेयर के बेसिक टूल के बारे में पता चला, क्योंकि अगर बेस ही सही नहीं होगा तो आगे कुछ भी समझ नहीं आएगा। और Skillshare एक एड फ्री प्लेटफॉर्म भी है जहां पर आपको एक्सेस मिलेगा पूरी लाइब्रेरी का। तो स्पेशली Skillshare दे रहा है अपने लड़कों और लड़कियों के लिए फ्लैट 30% का डिस्काउंट उनके एनुअल सब्सक्रिप्शन पे। अब आप इंजॉय कर सकते हो unlimited classes at just rupees nineteen hundred और ये सिर्फ हमारे फर्स्ट वन थाउजेंड लोगों के लिए ही है और डिस्काउंट भी लिमिटेड टाइम के लिए है। तो फटाफट से डिस्क्रिप्शन में फर्स्ट लिंक को क्लिक करो, साइन अप करो और एक पीस माइंड से अपनी फेवरेट स्किल सीखो और उससे अपने सपने पूरे करो, जॉब या बिजनेस करके।
तो अब हम इसको करेंगे एनिमेट। तो इसमें ज़्यादा कुछ नहीं करना है, बस हमें पोजीशन और रोटेशन में की फ्रेम्स ऐड करने हैं। तो इसके लिए हम हम वापस जाएंगे ऑब्जेक्ट प्रॉपर्टीज़ में और लोकेशन एक्स की वैल्यू को थोड़ा छेड़ेंगे। इसको पहले ले जाओ पूरा पीछे, फिर वीडियो के एंड में आ जाओ और इसको ले आओ पूरा आगे, और रोटेशन जी वैल्यू को भी हम थोड़ा घुमा देंगे। तो हमारा ये स्टेप भी हुआ कंप्लीट। तो अब हम ऐड करेंगे इसमें टेक्सचर को, जिसकी वजह से हमारा प्लेन दिखने लगेगा हमारे रुमाल जैसा। तो उसके लिए पहले क्लिक करो व्यू पोर्ट शेडिंग में, फिर नीचे आगे सेलेक्ट करो मटेरियल प्रॉपर्टीज में, ऐड न्यू पर क्लिक करो। अब आपको बेस कलर के सामने ये येलो जो डॉट दिख रहा है उस पर क्लिक करना है और सेलेक्ट कर देना है इमेज टेक्सचर को। तो पहले आप अपने रुमाल की एक फोटो खींच लेना और फोटोशॉप में जाके उसको कट करके पीएनजी फॉर्मेट में सेव कर लेना। अब ओपन करना अपनी सेव करी हुई लोकेशन को, सेलेक्ट करना अपनी इमेज और देखो हमारा रुमाल बन गया है एक 3D मॉडल। लेकिन इसके एजेस अच्छी तरीके से एजेस तक फिल नहीं हुए हैं, तो इसको ठीक करने के लिए और इसको एक सॉलिड से क्लॉथ में बनाने के लिए हमें इसमें डिविजन्स ऐड करने पड़ेंगे। तो प्रेस करो टैब बटन पर और ये आ गए हैं हम एडिट मोड में। अपना मॉडल सेलेक्ट करो बाय प्रेसिंग ए बटन और राइट माउस बटन दबा के सब डिवाइड ऐड कर दो। फिर इधर नीचे लेफ्ट में सब डिवाइड के पैनल पर क्लिक करो और नंबर ऑफ कट्स को कर दो थर्टी पर और स्मूथनेस को वन पर, और फिर क्लिक करो यूवी एडिटिंग पर। ए बटन दबाओ और एस दबा के साइज को कर दो फिट। वापस आ जाओ लेआउट मोड में और प्ले करके देखो अपना मॉडल 70% रेडी हो गया है। तो लड़कों और लड़कियों देखो जो ये अपना मॉडल है ना, ये लग रहा है कोई सीमेंट की टाइल की तरह, ये नहीं लग रहा कोई कपड़े जैसा। तो अब हम इसको बनाएंगे एक क्लॉथ और वो होगा राइट में फिजिकल प्रॉपर्टीज को क्लिक करके क्लॉथ एनिमेशन को सेलेक्ट करके, और फिर हमारा मॉडल गायब हो जाएगा और फिर आपको आपके फर्स्ट फ्रेम पर आना पड़ेगा और आपका मॉडल वापस आ जाएगा। तो फिर अब हम इसमें डालेंगे वेट, वजन, भार। अब बंदर का आप समझ लेना खुद अपने आप। तो उसके लिए क्लिक करो ऑब्जेक्ट मोड से वेट पेंट में और टॉप कॉर्नर्स में पेंट कर दो और राइट में शेप में आके ब्लैंक जगह पर क्लिक करना और ग्रुप को सेलेक्ट कर देना और अब हमारा क्लॉथ उड़ता रहेगा, नीचे नहीं गिरेगा ग्रेविटी की वजह से। और वर्टेक्स मास्क में आके आप इस क्लॉथ का वेट भी बढ़ा सकते हो जैसा आपको अच्छा लगे। मैं दो केजी कर देता हूँ। और ये देखो क्या मस्त उड़ रहा है अपना रुमाल। तो अब हम ऐड करेंगे लाइट्स ताकि एक्चुअल सराउंडिंग में हमारा रुमाल नकली ना लगे। तो शिफ्ट प्लस ए दबाओ और सेलेक्ट करो लाइट और फिर एरिया लाइट, और ये लाइट आपको नहीं दिखेगी कि गई कहाँ। तो जीरो बटन दबाओ और लेके आओ इसे कैमरे से आगे हमारे मॉडल के ऊपर और वापस से जीरो प्रेस करो और देखो अब कितना रियल लग रहा है अपना रुमाल। लेकिन अभी भी दो चीजें और बचती है हमारे रुमाल को रियल बनाने के लिए। तो अगर आपको Blender में अपने मॉडल की शेडो बनानी है तो आपको रेंडर इंजन को ईवी से साइकिल में चेंज करना पड़ेगा और उसके लिए आप क्लिक करो रेंडर प्रॉपर्टीज में और रेंडर इंजन को चेंज कर दो ईवी से साइकिल्स में और डिवाइस को सीपीयू से जीपीयू कंप्यूट में। अब अगर आपको और लाइट्स ऐड करनी है अपने सीन में तो आप कर सकते हो जैसा भी आपको अच्छा लगे। अब आप घर की लाइट्स की तो ओपेसिटी चेंज कर नहीं सकते हो, लेकिन आप Blender में लाइट्स की पावर को चेंज कर सकते हो by clicking on object properties और पावर को चेंज कर दो। तो अब हम क्रिएट करेंगे शेडोज को। सिंपल है, डरना मत। शिफ्ट प्लस ए दबाओ, सेलेक्ट करो मैश और प्लेन उठा लो। फिर जीरो दबाओ और कैमरे से इसको आगे ले आओ और इस बार अपने मॉडल के नीचे रखना इस प्लेन को। जीरो दबाओ और अब एडजस्ट करो इसको।
फिर क्लिक करो ऑब्जेक्ट प्रॉपर्टीज पर, नीचे आओ, विजिबिलिटी को ओपन करो और शेडो कैचर को अनेबल कर दो। लेकिन सिर्फ इसको करने से हमारी शेडोज क्रिएट नहीं होगी, अभी एक और स्टेप है। तो क्लिक करो रेंडर प्रॉपर्टीज को और फिल्म को सेलेक्ट करो और ट्रांसपेरेंट को अनेबल कर दो। और देखो भाई हमारी शेडोज भी आ गई हैं कनॉट प्लेस की जमीन पे। अब लग रही है ना हमारी एनिमेशन एकदम कंप्लीट। तो देखो हमारा एनिमेशन का काम तो खत्म हो चुका है, लेकिन अगर आप ये देखना चाहोगे रेंडर इमेज के बटन को दबा के कि आपकी वीडियो फाइनल एनिमेशन के साथ दिख कैसी रही है, तो आपको सिर्फ आपका मॉडल दिखेगा, मॉडल के साथ वीडियो नहीं। तो आपकी एनिमेशन रेंडर जल्दी हो जाए उसके लिए आप रेंडर प्रॉपर्टीज में जाके मैक्सिमम सैंपल्स को 200 पर कर देना, लेकिन याद रखना इससे क्वालिटी भी कॉम्प्रोमाइज होती है। तो अब आप देखोगे कि आखिर आपकी वीडियो गई कहाँ। तो इसके लिए आपको सीखना पड़ेगा Blender का नोड सिस्टम। अब देखो यार मेरे को तो सीखना नहीं था, सिर्फ ये एक चीज मेरे को लग रहा था इसके बिना हो जाएगा, ऊपर ऊपर से फटाफट से कोई शॉर्टकट खत्म। लेकिन घूम फिर के मेरे को क्या पता था कि जिस रिश्ते से मैं भाग रहा था वो पीछे पीछे हमारे पीछे ही कर रहा था। तो नोड सिस्टम सीखना पड़ा और इसके बिना हमारी एनिमेशन पूरी भी नहीं हो सकती। और अगर आप ये सीख लो तो इसके साथ आप और भी बहुत सारी चीजें कर सकते हो अपनी एनिमेशन के साथ। तो कंपोजिटिंग पे क्लिक करते हैं, यूज नोड्स को अनेबल करते हैं, इसको थोड़ा थोड़ा सा दूर करते हैं, शिफ्ट प्लस ए दबाते हैं, कलर क्लिक करते हैं और अल्फा ओवर सेलेक्ट करते हैं, इसको इनके बीच में डाल देते हैं और इमेज वाली तार को नीचे वाली से जोड़ देते हैं। फिर इनपुट क्लिक करके इमेज सेलेक्ट करते हैं और इमेज वाली तार को अल्फा ओवर की ऊपर वाली तार से जोड़ देते हैं। ओपन पर क्लिक करो और वापस से अपनी इमेज सीक्वेंस वाली फाइल ढूंढो और ए प्रेस करके ओपन कर दो। और अब ऐड करो एक और नोड डिस्टॉर्ट में जाके स्केल को और इसको रख दो इमेज और अल्फा ओवर के नोड के बीच में और रिलेटिव को चेंज कर दो रेंडर साइज में और फिर लेआउट पे क्लिक करो और प्रेस करो रेंडर इमेज को और हमारी एनिमेशन तैयार है एक्सपोर्ट करने के लिए। लेकिन उससे पहले मोशन ब्लर को ऑन कर देना रेंडर प्रॉपर्टीज में नीचे जाके मोशन ब्लर को। अब हमें अपनी एनिमेशन को कहाँ सेव करना है उसकी लोकेशन सेलेक्ट करनी है हमें, और वो होगी आउटपुट प्रॉपर्टीज में जाके आउटपुट के अंदर आप वीडियो फॉर्मेट में भी अपनी एनिमेशन निकाल सकते हो और इमेज सीक्वेंस में भी। तो मैं प्रेफर करता हूँ इमेज फॉर्मेट में रेंडर करने के लिए। इसका रीजन है क्योंकि अगर रेंडर करते वक्त Pc ऑफ हो जाए, हैंग हो जाए या लाइट चली जाए तो हमें पता रहेगा कि कौन से फ्रेम से हमें दोबारा से स्टार्ट करना है। वरना अगर आप वीडियो फॉर्मेट में निकाल रहे हो स्टार्टिंग से वीडियो निकालनी पड़ेगी, लेकिन अगर आप इमेज फॉर्मेट में रेंडर कर रहे हो तो जो ऑलरेडी आपके कुछ फ्रेम्स रेंडर हो चुके होंगे वो आपके जहां आपने लोकेशन फाइल सेव करी थी वहां पे थोड़े से 10-12 जितने भी हैं वो सेव हो गए होंगे। तो अब आपको 12-13 फ्रेम के आगे से ही स्टार्ट करनी होगी, पहले आपके पास सेव है ऑलरेडी, एक टिप है। तो हम सेव करेंगे पीएनजी फॉर्मेट में, लोकेशन भी सेलेक्ट करेंगे और रेंडर एनिमेशन में क्लिक करो और वेट करो आराम से, क्योंकि भैया इसमें बहुत टाइम लगता है रेंडर होने में। और आपको सारी इमेजेस दिख जाएंगी आपके फोल्डर में। अब आप ओपन करो Premiere pro, लेफ्ट पैनल में लेफ्ट माउस क्लिक करो और इंपोर्ट पर क्लिक करो। फर्स्ट इमेज पे क्लिक करो और इमेज सीक्वेंस को अनेबल कर दो। ड्रैग करके टाइमलाइन में लेके आओ और कार्यक्रम देखो जो आपने बनाया है आपका फर्स्ट 3D software में फर्स्ट एनिमेशन। अच्छा, ऐसी प्राउड फीलिंग आती होगी ना कि मैंने खुद के दम पे 3D animation software सीखा है, घर में सबको दिखाऊंगा, दोस्तों को व्हाट्सएप पे भेजूंगा। होता है ना, I can totally relate, मैं भी ऐसा ही करता हूँ। तो आप सबको मैं कॉन्ग्रेचुलेट करता हूँ कि आप सबने अपने खुद के दम पे 3D animation software सीखा है। अ, मतलब बहुत बड़ी बात होती है, वरना इंस्टीट्यूट में तो बहुत ज़्यादा पैसे लग जाते हैं बॉस। तो लड़कों एंड लड़कियों, यहाँ से अब आप खुद से भी सीख सकते हो और यूट्यूब वीडियोस देख के। तो मैंने दो वीडियोस बनाए हैं, एक ये जो पार्ट टू है और इससे पहले एक पार्ट वन जो आई बटन में आ रहा होगा राइट लेफ्ट में। तो इन दोनों वीडियोस को अगर आप देख लोगे तो आपको अच्छा खासा समझ आ जाएगा Blender सॉफ्टवेयर, और आप खुद से आगे बढ़ के प्रो भी बन सकते हो। और यहाँ से एक मैंने एक स्टेप अप, एक बूस्टर दे दिया आप सबको, और यहाँ से अब आप भी आगे कैरी ऑन कर सकते हो। तो अगर पार्ट थ्री चाहिए तो उसके लिए ट्वेंटी थाउजेंड लाइक हम तोड़वा देना। और पार्ट थ्री मैं जब भी बनाऊंगा जब मैं कुछ और अच्छा सीख जाऊंगा, तो मेरे को भी अब मतलब फालतू की वीडियोस बनाना भी तो उसमें भी बेकार है कि मैं कुछ सिखाया भी नहीं, कुछ बनाया भी नहीं अच्छा, और वो मैंने वीडियो यूट्यूब पे डाल दी। तो कुछ अच्छा खासा सीख जाऊंगा और वो फिर आपको सिखाऊंगा। तो ये एक सीरीज़ ही चल रही है अपनी, क्योंकि मैंने सोचा था मैं ही Blender सीख रहा हूँ, तो मेरे साथ जैसे जैसे मैं सीखता जाऊंगा जो चीज़ है वो मैं फटाफट से अपनी ऑडियंस को भी सिखाने लग जाऊंगा जो जो सीखना चाहते हैं Blender सॉफ्टवेयर। और मेरे को और खुशी तब भी होगी जब आप इसको प्रो लेवल तक सीख जाओगे, फिर अपने दम पे एक जॉब भी पाओगे, और फिर आप मेरे को जब ये बताओगे तो मेरे को बहुत खुशी होगी कि आपने खुद से सीख के एक जॉब भी पाई और अपने इंटरेस्ट को करियर में बना दिया। तो ऐसा कभी हुआ तो मेरे को बताना मत भूलना, Instagram पे DilliKaLadka अंडरस्कोर, या कभी चलते फिरते रोड पे मिले तो ज़रूर बताना अपनी स्टोरी। और बाकी क्या चल रहा है, सब बढ़िया है। तो लड़कों लड़कियों मिलता हूँ फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए सपने देखते रहो, क्योंकि जब तक सपने देखोगे नहीं तब तक उनको पूरा करने की कोशिश नहीं करोगे। और बाकी अपने आसपास सबको सपोर्ट करो, चाहे आपके दोस्त हों, आपके कज़न हो, कोई भी हो, जितना आप अपनी तरफ से सपोर्ट कर सकते हो किसी को सपोर्ट करो, क्योंकि ज़िंदगी वैसे तो लंबी है उन लोगों के लिए जो ज़्यादा कुछ करते नहीं है, लेकिन अगर चौबीस घंटे में जो बहुत कुछ करते हैं ना तो उनको चौबीस घंटे भी कम पड़ते हैं, तो उनकी ज़िंदगी बड़ी जल्दी बीतती है। फिर लगती है एंड में, मतलब थोड़ी उम्र के बाद कि यार ज़िंदगी तो बड़ी छोटी थी। तो अपनी लाइफ भी बिजी रखो आप और सबको सपोर्ट करो, अच्छी मेमोरीज बनाओ, और उसके बाद अपनी एक मेमोरी की वीडियो बनाना, फोटोज़ वगैरह सब जोड़ जाड़ के। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, मिलता हूँ जल्दी। बाकी यार ये बीस दिन के बाद आई है वीडियो, एक तो पता नहीं यार मैं लेज़ी हो गया हूँ और कंटेंट के वजह से क्वालिटी क्वालिटी के चक्कर में ना एक तो मैं वीडियो पता नहीं थोड़ा सा कम हो गया है। और यूट्यूब पे क्या है ना रेगुलर होना पड़ता है और कंसिस्टेंट होना पड़ता है, तो उसके लिए कभी कभार और व्लॉग्स और कुछ डालना पड़ता रहता है, क्योंकि थोड़ा जल्दी जल्दी इस साल के एंड तक हाफ मिलियन सब्सक्राइबर्स भी करने हैं, और वो जब ही होगा जब मैं रेगुलर रहूँगा। तो थोड़ा सा मोटिवेशन मेरे को भी चाहिए। बाकी Instagram पे आके मैसेज कर देना अच्छा सा कुछ भी एक, जिससे थोड़ी बहुत मोटिवेशन मिल जाए और मज़ा आ जाए, और वापस से एक वो जो बूस्ट था मेरे अंदर वो आ जाए। मिलता हूँ। <laughs>